है हेलो एंड वेलकम गाईज वेलकम बैक टो अनादर वीडियो वेलकम टू फिनोस्य श्टॉक्स ट्रेटर यूटूब चैनल आज हम लोग बात करने वाले हैं जो मैट्टो के बार में आज फाइनली जो मैट्टो का लिस्टिंग हुआ कैपिटल मार्केट्स में बहुत ही तगरी लिस्टिंग हुई है मतलब मैं इसमें गलत सावित हो गया मैंने अपने मैं आज मैं आपको बताने वालो कुछ ऐसे ऐसे के बार में जो मैट्टो के लिए इन लॉंग रन इस नॉट गूट तो दिस करेक्ट ताइम तो बुक यूर प्रॉफिट्स और स्क्वार फिर पोशिशन स्रम्टो दिस इस वाइसे अपको कुछ हा मतलब मुझे पता यह यह कंपनी को मार्केट्स ने लॉस मेकिंग कंपनी की साफ से वैलुइशन नहीं किया है बिकॉस इस अएसेट लाइट मॉडल कल को यह कंपनी का कुछ एसेड है यह नहीं तो अगर लॉस में भी है तो एसेड सेल करने का कोई क्वेशन भी नहीं आता है सो मार्केट इसको देखती है as a business of profitability and यह enterprise to sales value के उपर यह valuations हुआ है इस हिसाप से ही इसका valuations हुआ है otherwise इतने high valuations पे और जब यह 76 रुपीज का इसका issue price था वहाँ पे ही मुझे यह महांगा लग रहा था और अभी इसका almost यह double हो चुका है इट्स इट वेंट अराउंड आज वी इन सी ट्वरेंट अर इट वेंट अराउंड वन थर्टी एइट एक सो अत्रीस रुपया के उपर यह stock गया था उसके नीचे फिर यह profit booking भी इसमें आई और जितने भी मतलब आज मैं इस stock को track कर रहा था देखके मुझे ऐसा लग रहा stock Zomato का stock अपने portfolio में चाहिए ही चाहिए ऐसे लग रहा था फिट दिन कुछ रिटल इन्वेस्टर्स का इसमें पैसा बना था तुन लोग उने शायद पोजिशन सबने स्क्वाइर ऑफ किये फिर यह नीचे भी आया थोड़ा profit booking इसमें आया थोड़ा profit booking इसमें आया थोड़ जो मैटो और आज के दिन ही जो मैटो क्रॉस्ट दा मार्केट कैप ऑफ वान लैक करूर कुड यू इमेजिन दे वैलुएशन साथ सो हाई दा मार्केट कैप ऑफ दे पीजा में कंपनी दैट इस जूबलेंट फूड ब्रैंड नेम इस डॉमिनो जो पीजा बनाने वाली पनी है उसका मार्केट कैप से 2 गुना हो चूगा है जो मैटो का मार्केट कैप फूराम का मुझे ये वैलुएशन समझने आता है मतलब पीजा बनाने वाले से पीजा डेलीविरी करने का मार्केट वैलू जाथा है यदे बी डिसेस अभी नहा मॉदल बिसनिस मोदल नहा है so they are selling their ideas so this is the price of the brain that was used behind Zomato that's what I feel Hero Motor Corp if you compare जिसका गारी ये Delivery Executives, Delivery Partners और Delivery Boy आप जो बोलते हैं वो लोग जो यूस करते हैं Hero Motor Corp का गारी उससे भी 1.7 ताइम्स के उपर का market cap हो चुका है Zomato का, just imagine guys कितना high valuations है इसका मुझे तो इस ये, मुझे ये P.E. Ratio तो digest नहीं होता है इसका because P.E. Ratio अभी price to earning ratio रहा ही नहीं P.E. Ratio has become price to euphoria ratio ये fancy stocks आ रहे हैं और इतना high इसका P.E. Ratio मुझे तो इसमें invest नहीं करना अगर आप लोगों ने इसमें IPO में इसका पैसा लगाये थे आपको profit book करके निकल जाना चाहिए because इतना high valuation साइद उन लोगों के institutional investors भी expect नहीं किये हो this is one thing to remember and second there is one positive news about this company that is I know this company looks like highly valued right now but if you compare this same Zomato with U.S. का DoorDash that is a for same food delivery app used in U.S. for food deliveries then DoorDash का भी यहां पे market cap बहुत ही जाद है that is 58.33 billion dollars का market cap है उसे जाप से जो मैटो का आज का market cap जहां तक मुझे दिखता है that is 12 billion dollars का market cap है अभी जो मैटो का तो आप अगर उस लियाज से देखे तो अभी जो मैटो का headroom भी काफी है पर एक और interesting fact मैं आपको बता दू अभी जो हम लोग इसका market cap देख रहे हैं जो listing issue price पे जितना था इसका 76 rupees पे इसका जो market caps to sales का ratio था उसका 29.9 percent का था that is extremely higher compared to other food delivery apps in China Japan Germany Europe and parts of U.S. वहां से कहीं गुना जादा है that is 29.9 almost 30 percent का market cap to sales का ratio price to book value was at 12.9 that is 13 percent so जब यह issue हुआ था जो मैटो का IPO and अभी listing के time इसका अगर 100 पे इसका listing होता the market cap to sales would go to 39.3 that is almost triple the price of issue so that is I think some euphoric valuations that I've got like data crunching के बाद मुझे ऐसा ही कुछ valuation इसका लगा है और अभी जो यह अगर यहां से यह मान लीजी आप इसको होल्ड कर रहे हो और यहां से यह थाइस हो भी हो जाता है इससे भी डबल हो जाता है आपको फिर भी महेंग लगेगा तो एसे वायूइशों इसके हो जाएंगे तो मेरे हिसाब से गाहर my research as per my data crunching I think इतना तक यह नहीं जाना चाहिए शायद ही यहां से नीचे गिरे तो आपको profit book कर लेने का सला होगा and I don't know I might be wrong because this is market and ultimately we know that market is superior and I reserve the right to be wrong मैं गलत भी हो सकता हूं और यह सही भी हो सकता as per my research third अगर यह 500 के levels पर चले जाए if it touches 500 levels मतलब Zomato का शेर का price अगर 500 हो जाए the market cap to sales will reach 200 yes guys it will reach 200 that is unimaginable I can't imagine such high market cap to sales ratio and price to book will be 100 so that will reach almost the percentage of our GDP so I think at this valuations 1 lakh crore market cap it achieved I am very happy for all of them those who have invested and आप लोगो ने अच्छा कासा मुनाफा बुक किया होगा और जिनों लोगो ने नहीं किया है I think कुछ और further buying यहां पर आ सकती है तो आपको सो समझ के cautious रहे कि इसमें profit book करने का सला होगा और second thing यह आजकल का यह नया जावाने का business है these are all the asset light models there is a platform जो जहां से delivery होता है and there is no assets such good assets of the company company का ऐसा kuch assets भी नहीं है so this is a asset light model with time the investment theme changes अब हम लोगो सबको पता है कि अभी का यह नया business model है so यह high valuations पे ही रहेगा हमेशा so मेरा यही राय रहेगी कि आप फोरा integer करें और profit अपना book कर लें जादा expectation इससे करना सही नहीं होगा because already इसका market cap बहुत जादा हो चुगा है compared to the pizza making company its nearest competitor that is Domino's jubilean food के market cap से यह बहुत जादा हो चुगा है and this is a food delivery app so keeping all this in mind and hero motocorp का bike है use करता है so hero motocorp से 1.7 times almost two times जादा इसका market cap है so keeping all this in mind I think investors of Zomato should keep a strict stop loss at 125 I think 125 से लेगे 120 तक का एक अच्छा stop loss आप लेके चल सकते हैं इसके नीचे आये तो आपको अपना position square of करना परेगा because if it comes down then it will take a bearish mood ज्यादा charts में कुछ है नहीं क्योंकि आज ही list हुआ तो charts कुछ analyze नहीं कर सकते इसका but this will be the levels so profit book करने की राय रहेगी और अगर अगर आप hold करते हो Zomato को for the long run you should invest 10 rupees from your 100 rupees that is 10% of your total portfolio अगर आपने एक लाग रुपिया इन्वेस्ट किया है अपने share market में then 10,000 should be in Zomato only 10% and you should wait for another two to three years to get all these rates adjusted and let the company start earning profits then शायद इसका re-rating यह हो सकता है इसका अभी के लिए profit book करने का सला रहेगा so यह था guys आज का facts about Zomato I hope आपको यह video पसंद आया होगा मुझे comment पर बताईए आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जो Zomato के IPO में पैसा लगाया था और उन लोगों ने आज अच्छा खासा profit book किया है let me know in the comment section और आप telegram channel भी join कर सकते हो finostat stock trader नाम से हम लोग का telegram channel है आप जूर सकते हो and इस channel को subscribe कर लिजेगा because यहाँ पर daily का 3 interday calls positionals और call put future options का हम लोग idea देते हैं that is all guys thanks for watching मिलते है नेक्स्ट वीडियो में